आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि find the scalar projection of vector A on vector B. ठीक है, तो देखो scalar projection क्या होता है वो देखो, अगर मेरा ये दो वेक्टर्स हैं इस तरह से हैं, ठीक है, तो vector projection of A निकालना है ऑन बी, तो ये मैं मान लेता हूँ कि वेक्टर ए है अपना, ठीक है, और ये मैं मान लेता हूँ कि वेक्टर मेरा बी है, ठीक है, इनके बीच का एंगल कॉस थीटा है, ठीक है। तो इस पर मैं क्या करता हूँ, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ और इसका नामकरण कर देता हूँ। चलो ये एम है, ये अपना ए है, ठीक है, और ये अपना क्या है, पी है, ठीक है। चलो तो देखो ये जो ए एम लेंथ है ना, वही होता है मेरा scalar projection, ठीक है। तो देखो इस ट्रायंगल में अगर मैं कॉस थीटा निकालता हूँ, कॉस थीटा, तो वो कितना आएगा, वो आएगा मेरा A M divided by A P, ठीक है, A M divided by A P. तो ए एम की वैल्यू तो हमको निकालनी है, तो चलो तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ क्या कि A M is equal to A P cos theta, ठीक है। अब ए पी क्या है, ए पी का वेक्टर जो है वो ए वेक्टर ए है, तो ए पी क्या है, लेंथ है, तो मतलब ए पी क्या है, मॉड ए के इक्वल है। तो यहाँ पर ए एम जो हो गया वो मेरा मॉड ए के इक्वल हो गया, और यहाँ पर क्या है, कॉस थीटा पहले ही से है, ठीक। अब मैं करता हूँ कि इसमें मॉड बी से मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन कर देता हूँ। तो देखो ये क्या हो जाएगा, मॉड ए और मॉड बी और कॉस थीटा और डिवाइडेड बाई क्या हो गया, डिवाइडेड बाई मॉड बी, ठीक है। चलो तो ये हो गया अपना ए एम, ठीक है। तो mod A mod B cos theta ये क्या होता है, ए डॉट बी ही तो होता है, ठीक है। तो ये मैं लिख सकता हूँ कि A dot B divided by mod B, ये क्या हुआ अपना ए एम की लेंथ, ठीक है। और यही मेरा क्या है, scalar projection, scalar projection, ठीक है। और किस पर है ये, scalar projection of ए है, ए वेक्टर है ऑन बी वेक्टर, ठीक है। तो ये हो गया मेरा, तो मतलब डॉट प्रोडक्ट निकालना है और मॉड बी निकालना है। तो चलो मेरा ए क्या गिवन है वो मैं लिख लेता हूँ। तो मेरा जो ए वेक्टर है वो गिवन है two I plus three J और प्लस में टू के, लिखो टू आई और प्लस में थ्री जे और प्लस में कितना टू के, ठीक है। और बी वेक्टर भी निकाल लेते हैं, मतलब लिख लेते हैं। तो बी कितना है, I plus two J plus K, तो ये है मेरा आई प्लस टू जे और प्लस में कितना है, के है, ठीक है। तो इसका डॉट प्रोडक्ट निकालूंगा तो वो कितना आ जाएगा वो भी लिख लो। चलो तो ए डॉट बी ये आएगा मेरा, देखो डॉट प्रोडक्ट में हम क्या करते हैं कि आई वाले का आई के साथ मल्टीप्लिकेशन, जे वाले का जे के साथ और के वाले का के के साथ। तो टू इंटू वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और प्लस में थ्री इंटू टू ये कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और टू इंटू वन ये कितना हो जाएगा, टू, ठीक है। तो ये कितना आ गया, ये हो गया मेरा टेन के इक्वल। तो ए डॉट बी तो टेन आ गया, मॉड बी भी निकाल लेते हैं।
तो देखो यहाँ से मॉड बी जो आएगा वो कितना आ जाएगा, अंडर रूट में वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, और यहाँ देखो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और प्लस में वन का स्क्वायर कितना वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ सिक्स, ठीक है। तो इसका मतलब स्केलर जो प्रोजेक्शन आएगा या फिर समझ लो ए एम, वो आएगा कितना, ए डॉट बी मतलब टेन और divided by mod B, mod B कितना है अंडर रूट ऑफ सिक्स के इक्वल है, ठीक है। तो यही मेरा स्केलर प्रोजेक्शन हो गया, ठीक है। तो ये मेरा क्या हो गया आंसर। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।